तो गाईस बिग बॉस एक बहुत ही जादा फ़नी गेम है और बिग बॉस में बायस होना बड़ी नॉर्मल सी बात लगती है लेकिन अगर मैं बात करूं यह जो तीन चहरे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं मेरे अलावा इन तीनों के बारे मैं आज छोटी सी बात करें लेकिन तीनों के केस में एक चीज तो स्पस्ट हो गई है कि शिलपा शिरोडकर जी कितना जबरदस्त दोगला गेम प्ले दिखा रही है बिग बॉस के अंदर उनको हर जगा पे अच्छे बनके चलना है करन के साथ तो मेरी बंती है करन कहीं नहीं जाएगा विवियन डिसेन बॉलिवर्ड वाली सोचना कहीं जाती नहीं है ठीक है रजट के साथ मैं बिगार नहीं सकती क्योंकि इंफ्लूएंसर बहुत स्ट्रॉंग है तो इनका ये वला फंडा बड़ा सही जा रहा है कहीं पे भी ये गलत प्रूव हो जाए पॉइंट प्रूव हो जाए रोने अब इनोने विविएन को अपने लेने चेकर में जर्ट करूव करने चरणकी वर्राज को वे चुंती हैं दोनों में से चुम को decision making दी गई थी लेकिन चुम ने करन को चूज करा सारा का सारा पक्ष करन की तरफ था लेकिन सिल्पा जी ने दोगला gameplay खेलते हुए करन को ditch करके विवियन को चूज किया अब इन्होंने पते क्या point रखा है करन के आगे करन के आगे इन्होंने ये point रखा मैंने ये बोल रहा के करन सही था के विवियन सही था लेकिन मैं सिरफ साइड लेने की बात कर रहा हूँ इन्होंने सिरफ विवियन को खुश करने के लिए जिता दिया time god बना दिया लेकिन irony पता किस चीज पर थी irony ये थी के करन वीर महरा को इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से बेवगूव बनाने की कोशिश करी बाद में ये बोल के कि मैं तो देखना चाहती हूँ ये कहता रहता है कि कितना fair हूँ मैं मैं देखना चाहती हूँ ये कितना fair है तो ये चीज हमें कल के Big Boss में देखने को मिली आपके क्या विचार है कि धोगली शिलपा जी की धोगली गेम या धोगली कहाई कब तक चलती रहेगी क्रिपया करके मुझे Big Boss के अगले एपिसोड तक जरूर बता है मैं जानना चाहूंगा आपकी क्या राय है क्या ये दोगली महारानी Big Boss के अंत तक टिक पाएगी हाँ वैसे तो कॉंट्रैक्ट मिला होगा मिनिमुम गरेंटी वाला बट क्या आपको लगता है कि ये Big Boss के फिनाले तक टिक पाएगी तो लाइक करो, शेर करो, सब्सक्राइब करो और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में मेरे तो विचारी ही लगए है भाई सोच समझके कि क्या चल रहा फिलाल के लिए और आइरोनिकली शेलबका जी की गेम दोगली है मुझे तो दोगला पन लग रहा है बाकी आपके क्या विचार है कॉमेंट्स में जरूर बताना जाहिए अंदर